सन टैनिंग दूर करने में बेहद मददगार हैं। ये पांच घरेलू नुस्खे। एक एक ताज़ा खीरे को कद्दूकस कर लें। इसमें दूध और नींबू के रुपए की बूंदें मिलाकर पेस्ट बना लें। इस पेस्ट को चेहरे, हाथ, गर्दन पर जहां जहां आवश्यकता है वो वहां लगाएं। अच्छी तरह सूखने के बाद धो लें। दो, बेसन में थोड़ी सी हल्दी मिलाएं और दूध की मदद से इसका अच्छा सा पेस्ट तैयार करें। इस पेस्ट को भी टैनिंग वाली जगह पर लगाएं और हल्का सूखने दें। नॉर्मल पानी से स्क्रबिंग करते हुए इस फेस पैक को हटाना है। तीन, नींबू ब्लीचिंग एजेंट की तरह काम करता है, जिसका इस्तेमाल आप टैनिंग से लेकर पिगमेंटेशन, गोरी रंगत हर एक चीज के लिए कर सकते हैं। नींबू के रुपए को चेहरे, हाथ, पैरों पर लगाकर कम से कम पंद्रह मिनट रखें, फिर धो लें। नींबू के साथ आप शहद मिलाकर भी इस्तेमाल कर सकती हैं। इससे टैनिंग तो हटेगी ही, साथ ही त्वचा मॉइस्चराइज भी रहेगी। चार, आलू के टुकड़ों को कद्दूकस कर उसका रुपए निचोड़ कर लगा लें। इस रुपए को टैनिंग वाली जगह पर लगाएं और सूखने के बाद धो लें। आलू के रुपए को आप डार्क अंडरआर्म्स से छुटकारा पाने के लिए भी इस्तेमाल कर सकती हैं। पाँच, एक कटोरी में दही लेकर इसमें हल्दी मिलाएं और अच्छा सा पेस्ट तैयार कर लें। इस पेस्ट को नहाने से कम से कम 20 मिनट पहले लगाएं और टैन हुई त्वचा से छुटकारा पाएं। दोस्तों, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को शेयर करें। धन्यवाद।